हेलो स्टूडेंट, आर्य अड्डा में आपका स्वागत है। मैं विशाल मिट्टी का तीसरा भाग लेके आया हूँ। इसके पहले मिट्टी का सीरीज चल रहा था, मिट्टी का हम दो क्लास देख चुके हैं। और इसके पहले हमने क्या देखा था, मिट्टी कितने प्रकार की होती है, आठ प्रकार की। और चार प्रकार की हमने मिट्टी देख ली है। चार प्रकार में कौन कौन सी मिट्टी हमने देख ली है डिटेल में, जलोढ़ मिट्टी, काली मिट्टी, लेटराइट मिट्टी, लाल मिट्टी। बाकी चार प्रकार की बची थी, तो आज इसको हम देखेंगे। तो हम कहाँ से स्टार्ट करते हैं, पर्वतीय मिट्टी से। पर्वतीय मिट्टी ये पर्वतीय भाग में पाई जाती है। और ये कौन हमारे राज्य में कौन कौन से राज्य में, हमारे देश के कौन से राज्य में पाई जाती है, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, ये सब राज्य में यह मिट्टी पाई जाती है। यहाँ पे जंगली झाड़ियाँ और अल्पाइन वृक्ष पाए जाते हैं। पर्वतीय मिट्टी में जंगली झाड़ी और अल्पाइन वृक्ष पाए जाते हैं। और इन, इन, इन इस मिट्टी में किसकी खेती होती है, सेब की होती है, नाशपाती की खेती हो जाती है और चाय की खेती हो जाती है। बस पर्वतीय मिट्टी का इतना ही उपयोग है, इसमें ज़्यादा कुछ खेती नहीं होता। कॉफ़ी, नाशपाती, चाय, सेब, ये सब की खेती पर्वतीय मिट्टी में हो जाती है। फिर अगली मिट्टी क्या है, मरुस्थलीय मिट्टी। मरुस्थलीय मिट्टी मतलब जिसमें बालू की मात्रा अधिक हो और इसमें जल सोखने की क्षमता बहुत कम होती है, इसलिए इस मिट्टी में, मरुस्थलीय मिट्टी में क्या होता है, नमी नहीं पाई जाती है। यह राजस्थान, गुजरात, दक्षिण पंजाब और दक्षिण हरियाणा में पाया जाता है। मरुस्थलीय मिट्टी कहाँ पाया जाता है, वो राजस्थान, गुजरात, दक्षिण पंजाब, दक्षिण हरियाणा में पाया जाता है। और मरुस्थलीय मिट्टी में खेती किस चीज़ की होती है, बाजरा की करते हैं, ज्वार की करते हैं, सरसों की करते हैं, खजूर, नागफली, बबूल आदि, ये सब की हम मरुस्थलीय मिट्टी में खेती करते हैं। तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसके पहले हमने जो चार मिट्टी पढ़ा था वो बहुत इंपॉर्टेंट था। चलिए इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। चलिए स्टूडेंट, हम अगले प्रकार की मिट्टी का देखते हैं। अगली प्रकार की मिट्टी क्या है, दलदली मिट्टी और लवणी मिट्टी। इसके पहले हमने छह प्रकार की मिट्टी का उल्लेख कर देख चुका है। वो इसके पहले हमने छह प्रकार की मिट्टी को देख चुके हैं। और अब देखते हैं दलदली मिट्टी। दलदली मिट्टी का विस्तार अत्यधिक वर्षा और वनस्पति के सड़ने के कारण होता है। दलदली मिट्टी का विस्तार अत्यधिक वर्षा और वनस्पति के सड़ने से होता है। दलदली मिट्टी में ह्यूमस की मात्रा सबसे अधिक होती है। दलदली मिट्टी में ह्यूमस की मात्रा सबसे अधिक होती है। और ये इसका विस्तार केरल, कहाँ है इसका विस्तार, केरल, उत्तराखंड और पश्चिम बंगाल के कुछ भागों में, केरल और उत्तराखंड, पश्चिम बंगाल के कुछ भागों में इसका विस्तार है। फिर अंतिम मिट्टी क्या है, लवणीय मिट्टी, जिसमें नमक की मात्रा, प्रचुर मात्रा, नमक की मात्रा सबसे अधिक हो जाती है, उसको लवणीय मिट्टी कहते हैं। और इसका प्रकृति क्या होता है, क्षारीय हो जाता है। जब मिट्टी में नमक की मात्रा बढ़ जाती है और यह क्षारीय प्रकृति का हो जाता है तो इसे लवणीय मिट्टी कहते हैं। और इस, इसको दूसरे नाम से भी पुकारते हैं। दूसरा नाम क्या है, रेह, कल्लर, उसर। लवणीय मिट्टी को दूसरे नाम से, से भी पुकारते हैं। दूसरा नाम क्या है, रेह, कल्लर, उसर। फिर यह सबसे ज़्यादा गुजरात के कच्छ के रण में पाया जाता है। लवणीय मिट्टी कहाँ पाया जाता है सबसे ज़्यादा, गुजरात के कच्छ के रण में। तो हमारा आठों प्रकार का मिट्टी को हमने विस्तार में देखा। अब मिट्टी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखेंगे, उसके बाद हमारा ये टॉपिक खत्म हो जाएगा। तो इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम महत्वपूर्ण बिंदु पे चलते हैं जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होता है। चलिए स्टूडेंट महत्वपूर्ण बिंदु देखते हैं। ये सब टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, कहीं कहीं क्वेश्चन में पूछ देता है। हमने डिटेल में सारी मिट्टी के बारे में देख लिया है, बस यही रह गया। इसके बाद हमारा मिट्टी टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। फिर इसके बाद हम अगले टॉपिक में नेक्स्ट दिन चलेंगे। महत्वपूर्ण बिंदु में क्या है, पहले फसल उगाने के लिए भूमि का पीएच मान कितना होना चाहिए, छः से सात दशमलव पाँच के बीच भूमि का पीएच मान होना चाहिए। किसके लिए, फसल उगाने के लिए भूमि का पीएच मान कितना होना चाहिए, छः से सात दशमलव पाँच के बीच में। मिट्टी में अम्लीयता को कम करने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, चूने का। अम्लीयता कम को कम करने के लिए किसका प्रयोग करेंगे, चूने का। फिर मिट्टी में क्षारीयता को कम करने के लिए जिप्सम का प्रयोग करते हैं। अम्लीयता के लिए चूने का, क्षारीयता कम करने के लिए किसका प्रयोग करेंगे, जिप्सम का। फिर यूरिया में खा-, यूरिया खाद में नाइट्रोजन की मात्रा कितनी होती है, छियालीस प्रतिशत। यूरिया के खाद में नाइट्रोजन की मात्रा कितनी होती है, छियालीस प्रतिशत। फास्फेट उर्वरक की प्राप्ति कैसे होती है, जानवरों की हड्डी से फास्फेट उर्वरक की पर्याप्त प्राप्ति होती है। फास्फेट उर्वरक की प्राप्ति जानवर की हड्डी से होती है। फिर बो-, बीज बोते समय फास्फेट की अधिक आवश्यकता होती है। किसकी अधिक आवश्यकता होती है, फास्फेट की। किस समय, बीज बोते समय। बीज बोते समय फास्फेट की अधिक आवश्यकता होती है। फसल के लिए नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम, फसल उगने के लिए नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम का अनुपात क्या होना चाहिए, चार अनुपात दो अनुपात एक। नाइट्रोजन का नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम का अनुपात कितना होना चाहिए, चार अनुपात दो अनुपात एक। किसके लिए, फसल उगाने के लिए। और बीज रोप, बीज रोपण करने के लिए नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम का अनुपात क्या होना चाहिए, एक अनुपात दो अनुपात एक। बीज रोपण के लिए क्या अनुपात होना चाहिए, एक अनुपात दो अनुपात एक। किसका, नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम का। फिर पुरानी जलोढ़ मिट्टी को बांगर की मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है। पुरानी जलोढ़ मिट्टी को बांगर मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है। लाल मिट्टी के लिए न्यूनतम उर्वरक की आवश्यकता होती है, मतलब लाल मिट्टी में उर्वरक की मात्रा बहुत कम डाली जाती है, उर्वरक की आवश्यकता इसको बहुत कम होती है। लेटराइट मिट्टी मालाबार तटीय क्षेत्र में पाई जाती है। लेटराइट मिट्टी कहाँ पाई जाती है, मालाबार तटीय क्षेत्र में। काली मिट्टी कपास के लिए सबसे उत्तम मिट्टी है। काली मिट्टी कपास की खेती के लिए सबसे उत्तम मिट्टी है। और काली मिट्टी सबसे ज़्यादा कहाँ पाई जाती है, महाराष्ट्र में। कौन सी मिट्टी बेसाल्ट लावा के अपक्षय से निर्मित हुई है? कौन सी मिट्टी बेसाल्ट लावा के अपक्षय से निर्मित हुई है? तो रेगुर मिट्टी। रेगुर मिट्टी बेसाल्ट लावा के अपक्षय से निर्मित हुई है। मालवा के पठार में लावा मिट्टी पाई जाती है। लावा मिट्टी कहाँ पाई जाती है? मालवा के पठार में। तो स्टूडेंट हमारा ये मिट्टी का टॉपिक खत्म हो गया। इसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक में चलेंगे। और कंटेंट अच्छा लगा हो तो वीडियो को शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए। फिर नेक्स्ट टॉपिक के साथ हम नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। अभी के लिए thank you.